Hello and welcome back to my YouTube channel, hope are all doing well. तो देखो आज हम साइंस से रिलेटेड क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ये क्वेश्चंस आपके प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए हैं, सो नो डाउट आपके आने वाले एग्जाम्स में यह बेनिफिशियल होने वाले हैं। तो देखो आपको सिंपली करना क्या है, आपको खुद का खुद से टेस्ट लगाना है, खुद को एनालाइज करना है कि आपके इन क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चंस सही होंगे व कितने गलत होंगे। ओके, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 145 आप स्क्रीन पर देख सकते हो। तो देखो इन क्वेश्चंस को डिस्कस करने से पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर हम थोड़ा बहुत ही इन क्वेश्चंस को डिटेल में डिस्कस करेंगे, बाकी यहाँ पर हम इनको बिल्कुल ज़्यादा डिटेल में डिस्कस नहीं करेंगे। टोटल यहाँ पर 26 क्वेश्चंस होंगे, तो इन 26 क्वेश्चंस में से आपके कितने सही होंगे ये आप नीचे कमेंट करोगे। तो हमारा क्वेश्चन नंबर 145 है, A floating body always displaces liquid water equal to its own। तो एक तैरती काय हमेशा जो है तो अपने डैश के बराबर द्रव पानी विस्थापित करती है। तो देखो a floating body always displace liquid water equal to its own weight, option C देखो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। Question number 146, the correct value of zero degree Celsius on the Kelvin scale is. तो केल्विन पैमाने पर ज़ीरो डिग्री का सही मूल्य देखो क्या होता है, तो ये होता है 273.15 केल्विन, ऑप्शन ए देखो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। देखो आपसे एक क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है कि स्केल्स ऑफ टेम्परेचर जो है तो कितने टाइप के हैं, तो आपको पता होगा यह तीन टाइप के हैं। कितने टाइप के? तीन टाइप के। कौन कौन से हैं? तो एक तो हो गया सेल्सियस, सेकंड हो गया फ़ारेनहाइट एंड थर्ड नंबर पर हो गया हमारा केल्विन। और यहाँ पर जो है तो केल्विन की ही बात की गई है। अब देखो एक और क्वेश्चन यहाँ से बन जाता है। अब देखो सामान्य मनुष्य का जो तापमान होता है वह कितना होता है। अब देखो सेल्सियस में कितना होता है, फ़ारेनहाइट में कितना होता है और केल्विन में कितना होता है। ओके, तो देखो सामान्य मनुष्य का तापमान सेल्सियस में पूछेंगे तो होता है 37 डिग्री सेल्सियस, अगर फ़ारेनहाइट में पूछेंगे तो 98 डिग्री, 98 डिग्री। और अगर पूछा जाएगा केल्विन में, केल्विन में पूछेंगे तो 310 केल्विन। ओके, तो इस पॉइंट को भी देखो आपको नोट रखना है। नेक्स्ट 147 क्वेश्चन है, द ओजोन लेयर एब्जॉर्ब, तो ओजोन परत अवशोषित करती है। तो देखो यहाँ से सिंपल सा एक क्वेश्चन बनता है कि ये जो ओजोन लेयर है यह वायुमंडल के जो है तो किस लेयर में पड़ती है। तो देखो यह वायुमंडल, यह जो है तो वायुमंडल के स्ट्रेटोस्फीयर यानी कि समताप मंडल में, समताप मंडल में पाई जाती है। ये पॉइंट पहले तो आपको नोट रखना है। अब यहाँ पर इस क्वेश्चन को पढ़ो, देखो ओजोन परत यानी कि ओजोन लेयर जो है तो अब्जॉर्ब करती है अल्ट्रावायलेट रेज को, ऑप्शन ए देखो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, पराबैंगनी किरणों को जो है तो यह अवशोषित करती है। ओके, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। 148 question, which of the following phenomenon is used in optical fibre. तो निम्न में से कौन सा लक्षण ऑप्टिकल फाइबर में जो है तो प्रयुक्त होता है, तो कौन, कौन सा होता है, तो ये होता है total internal reflection, option C correct हो जाएगा। ये जो ऑप्टिकल फाइबर है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का यह एक एग्जाम्पल है। ओके, अब देखो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के कुछ एग्जाम्पल्स मैं यहाँ पर दे दूँ।
जैसे आप कह सकते हो हीरे का चमकना, हीरे का चमकना जो है तो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का एक एग्जाम्पल है। और एक और हो गया ऑप्टिकल फाइबर, ये भी किसका है, ये भी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का एग्जाम्पल है। उसके बाद हम बात करते हैं जैसे पानी के अंदर जो है तो परखन, परखनली जो है तो चमकीली दिखाई देती है, तो वह भी किसका एग्जाम्पल है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का वह भी एग्जाम्पल है। तो इन देखो छोटे छोटे पॉइंट्स को आपको लिंक करके चलना है। 149 question, alcoholic fermentation is brought about by the action of, तो किसकी क्रिया द्वारा अल्कोहलिक किण्वन करवाया जाता है, तो किसकी क्रिया द्वारा करवाया जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड की क्रिया द्वारा। ऑप्शन ए देखो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखो 150 क्वेश्चन है हमारा, which one of the following is a good source of protein, तो निम्न में से प्रोटीन का अच्छा स्रोत कौन सा है। आई थिंक इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी को पता होगा। प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत है सोयाबीन। ऑप्शन सी देखो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। 151 क्वेश्चन की बात करें, क्लोव इज है यानी कि लौंग है एक, तो देखो लौंग क्या है, ड्राई फ्लावर बड, शुष्क पुष्प कली, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट होता है। देखो हमीरपुर बोर्ड इस क्वेश्चन को बहुत बार रिपीट करता है, इस क्वेश्चन को आप बिल्कुल गांठ बांध लो और यह क्वेश्चन जो है तो आता ही आता है। नेक्स्ट देखो 152 हमारा क्वेश्चन है, which of the following is not a true fish, तो निम्न में से कौन सी वास्तविक मत्स्य नहीं है। तो देखो ट्रू फिश यहाँ पर हो जाएगी cray fish, cuttle fish, silver fish, but flying fish जो है तो ट्रू फिश नहीं है। ऑप्शन ए देखो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 144 आप स्क्रीन पर देख सकते हो। When some detergent is added to water the surface tension, तो जब कुछ डिटर्जेंट जल में मिलाए जाते हैं तो पृष्ठ तनाव जो है तो क्या होता है, इंक्रीज होता है, डिक्रीज या फिर रिमेन्स अनअफेक्टेड रहता है। तो देखो 144 का ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, डिक्रीज हो जाता है, ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट होगा। 145 the electromagnetic radiations most prevalent in the atmosphere is, तो वायुमंडल में सर्वाधिक उपस्थित विद्युत चुंबकीय विकिरण देखो कौन सा है, तो यह है इंफ्रारेड रेज, ऑप्शन ए देखो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखो 146 हमारा क्वेश्चन है, the heaviest naturally occurring element is, तो सबसे भारी प्राकृतिक रूप से प्राप्त तत्व कौन सा होगा, तो ये होगा यूरेनियम, ऑप्शन सी यहाँ पर देखो करेक्ट होगा। 147 the pH value of human blood is approximately, तो मानव रुधिर यानी कि मानव रक्त का पीएच मान लगभग कितना होता है, 7.4, ऑप्शन बी देखो यहाँ पर करेक्ट होगा। 148 which of the following metals is not attacked by the environment, तो निम्न में से किस धातु पर वातावरण का प्रभाव नहीं पड़ता है, यहाँ पर पूछा है नहीं पड़ता है, ओके, तो गोल्ड पर नहीं पड़ता है, ऑप्शन डी देखो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। 149 medicine are more effective if they are used in, तो देखो औषधियाँ अधिक प्रभावी होती हैं यदि वे उपयोग की जाती हैं, किस स्टेट में अगर वो उपयोग की जाती हैं तो वह जो है तो अगर कोलाइडल स्टेट यानी कि कलीली अवस्था में उपयोग की जाती हैं तो औषधियाँ जो है तो अधिक प्रभावी होती हैं, ऑप्शन सी देखो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा।
150 question, the inert form of carbon is, तो कार्बन का अक्रिय रूप देखो पूछा गया है, तो कार्बन का अक्रिय रूप देखो क्या होगा, तो ये होगा diamond, option D correct. Next, the AIDS is caused by, तो एड्स जो है तो किसके द्वारा होता है, तो देखो एड्स किसके द्वारा होता है, वायरस यानी कि विषाणु के कारण, ऑप्शन सी देखो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखो 152 हमारा क्वेश्चन है, पेनिसिलिन इज आइसोलेटेड फ्रॉम, तो देखो पेनिसिलिन को पृथक किया जाता है फंगाई यानी कि कवक से, ऑप्शन ए यहाँ पर देखो करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख सकते हो 174 हमारा क्वेश्चन है, प्राकृतिक गैस में मुख्यतः देखो कौन सी गैस होती है, तो कौन सी होती है, ये होती है methane, option A correct. Next, नमक का देखो रासायनिक नाम यहाँ पर आपसे पूछा गया है, तो क्या होगा, तो ये होगा sodium chloride, option A correct होगा। देखो सिंपल से क्वेश्चन है, यही हर बार एग्जाम में रिपीट होते हैं, तो इनको आपको देखो बिल्कुल डीपली पढ़ना है। ओके, 176, कॉपर तथा टीन से कौन सी मिश्र धातु देखो बनती है, तो देखो कौन सी बनती है, सो 176 का देखो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन, ऑप्शन बी कांसा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर हमारा 177 है, मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि देखो कौन सी होती है, तो सबसे बड़ी ग्रंथि है यकृत, ऑप्शन ए देखो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। बाकी गाइज अगर आपको देखो क्वेश्चंस का लेवल और वीडियो अगर अच्छी लग रही है तो ज़रूर से इस वीडियो को लाइक कर दें, बाकी अपने भाई बहनों के साथ भी इस वीडियो और हमारे चैनल को शेयर कर दें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 146 हमारा क्वेश्चन है, the coil of an electric heater is made of, तो देखो इलेक्ट्रिक हीटर की कॉइल जो है तो किससे बनी होती है, तो देखो किससे बनी होती है, तो ये बनी होती है नाइक्रोम से, यानी कि ऑप्शन सी देखो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है 147, an atom bomb is based upon the principle of, तो देखो एक परमाणु बम जो होता है तो वह किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो देखो वह किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो वह nuclear fission, option A correct हो जाएगा। नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पर जो है तो कार्य करता है, ये पॉइंट आपको नोट रखना है। बाकी देखो गाइज यहाँ पर हम इन क्वेश्चंस को बिल्कुल डीपली डिस्कस नहीं कर रहे हैं, ओके, क्योंकि यह साइंस के क्वेश्चंस हैं। अब जैसे अगर आपको पता है अगर हिस्ट्री के क्वेश्चंस होते, पॉलिटी के होते, तो हम ट्रिक वगैरह लगा करके उनको डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं, बट यहाँ पर ट्रिक का कोई सवाल नहीं उठता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, question number 148, among the given nutrients milk is a poor source of, तो दिए गए पोषक तत्वों में से दुग्ध का अल्प स्रोत देखो यहाँ पर पूछा गया है। सबसे पहले तो आपको क्वेश्चन को बिल्कुल डीपली पढ़ना है, अल्प स्रोत पूछा गया है, ओके, तो अल्प स्रोत हो जाएगा विटामिन सी, ऑप्शन डी देखो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखो 149 हमारा क्वेश्चन है, curd is sour due to presence of, तो किसकी उपस्थिति के कारण जो है तो दही खट्टा लगता है। तो I think ये भी क्वेश्चन बहुत बार रिपीट होता है और आप सभी को इस क्वेश्चन का जो है तो सोल्यूशन पता होगा। तो देखो lactic acid, option B correct होगा। लैक्टिक एसिड के कारण जो है तो दही खट्टा लगता है, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 150 है। देखो टोटल मैंने यहाँ पर कितने क्वेश्चन करवाए ये आप I think आप काउंट कर रहे होंगे। बाकी अगर मैं देखूं तो टोटल जो है तो मैंने twenty six, I think twenty six question जो है तो करवा दिए हैं। तो देखो इन क्वेश्चन में से आपके कितने सही होंगे ये आप नीचे कमेंट करोगे। अभी हम लास्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 150 है हमारा, plaster of Paris is made from. तो प्लास्टर ऑफ पेरिस जो है तो बना है, तो देखो ये किससे बना है, 150 का ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, जिप्सम से। ऑप्शन डी देखो यहाँ पर करेक्ट होगा। तो गाइज ये थे हमारे कुछ क्वेश्चंस। आई होप वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो जरूर से इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो चलिए मिलते हैं अब अगली वीडियो में। Till then take care.